Hello friends, welcome to the gardening bliss. आज का टॉपिक micro-greens के बारे में है और मैं micro-greens को कैसे हम अपने घर में लगा सकते हैं और इसको सिर्फ गार्डनर्स ही नहीं बल्कि नॉन गार्डनर्स भी अपने घर में लगा सकते हैं। और जो लोग हाई राइज बिल्डिंग में रहते हैं, जिनके पास मिट्टी का एक्सेस नहीं है, और उनके लिए भी मैं बताऊंगी कि हाइड्रोपोनिक तरीके से वो किस तरीके से micro-greens अपने घर में लगा सकते हैं। तो दो प्रोसेस आज मैं डिस्कस करूंगी और मैं, जैसे आप देख रहे हो, मैं चार चीज़ों के माइक्रोग्रीन बनाऊंगी। पहला है काले चने, दूसरा है साबुत मूंग की दाल, तीसरा है मोठ और फोर्थ है मेथी। तो इन चार चीज़ों को हम डिस्कस करते हैं। पहले तो जो सबसे पहले मैं इनकी बेनिफिट्स के बारे में बताती हूँ। अगर हम माइक्रोग्रीन अपने घर में लगाते हैं तो अगर आप माइक्रोग्रीन मेथी का लगाते हैं तो विटामिन सी, ए और ई में काफ़ी अच्छा होता है और इसको खाने से हमारी इम्यूनिटी बहुत अच्छी हो जाती है, स्किन के लिए भी काफ़ी अच्छा बेनिफिशियल है ये। और अगर मैं बात करूँ मूंग की, तो मूंग का माइक्रोग्रीन खाने से डाइजेशन बहुत अच्छा होता है, जिनको कोलेस्ट्रॉल की प्रॉब्लम है वो थोड़ा कंट्रोल में रहती है। और काले चने तो हम सबको पता है कि बहुत ही ताकतवर होते हैं और इसका जो माइक्रोग्रीन है वो बहुत ही हेल्दी है, वो हमारे हेयर के लिए बहुत अच्छा है। और जो मोठ है, जैसे कि घर में ही हम अपने बच्चों को मोठ की दाल का या मूंग की दाल का माइक्रोग्रीन बना के दे सकते हैं। और मोठ के माइक्रोग्रीन को power house of vitamin B भी कहते हैं और वो बोन्स के लिए बहुत ही बेनिफिशियल है, बोन्स को स्ट्रॉन्ग करता है। तो चलिए देखते हैं कि हमें इन micro-greens के बारे में बात तो बहुत हो गई, तो उसको लगाना कैसे है। पहले आपको प्लेन गार्डन soil लेनी है, जो आपके गार्डन में जो भी अवेलेबल हो, और ज़्यादा soil की इसमें ज़रूरत नहीं पड़ेगी। जैसे आपने देखा कि मैंने ये soil लिया और इसके अंदर उस 4 बास्केट के हिसाब से मैं इसके अंदर 1 kg vermicompost add करूँगी। micro-greens उगाने के लिए जो soilcomposition होता है वो इतना कॉम्प्लेक्स नहीं है, बहुत इजीली कोई भी अपने घर में या अपने गार्डन में उगा सकता है। तो आज एक्चुअली मेरा ऑब्जेक्टिव यही है कि जो नॉन गार्डनर्स हैं वो भी इस चीज़ को देखें और सीखें और micro-greens जैसी हेल्दी चीज़ अपने घर में लगाएं। तो मैंने soilcomposition तैयार कर लिया है। अब मुझे ये 4 जैसे मैंने बास्केट ली हैं, इसको मैंने green नेट था मेरे पास तो मैंने उससे कवर कर लिया है, जिससे कि मिट्टी मेरी ड्रेन आउट ना हो और पानी अच्छे से ड्रेन हो जाए और एरिएशन बना रहे मेरे मिट्टी के अंदर। तो मैं अब इनको भरना स्टार्ट करूँगी और आपको नेट इतनी ही बड़ी लेनी है जितनी मैंने ली है, और नेट आप लगा के देख लीजिए कि नेट अंदर तक बास्केट की अच्छे से जानी चाहिए। और जो साइड की नेट है वो हम यूज़ करेंगे जब ये हमारा माइक्रोग्रीन लग जाएंगे उसको कवर करने के लिए। तो स्टार्ट करते हैं भरना।
तो आप सबने देखा कि इसका soilcomposition भी बहुत इजी है और कोई भी अपने घर में बहुत इजीली उगा सकता है। ज़्यादा सनलाइट की इसको ज़रूरत नहीं है। आप इसको कम सनलाइट में या नॉर्मल लाइट में रख के भी अपने घर में या अपने kitchen में रख के भी इसको आप लगा सकते हैं। और इस माइक्रोग्रीन से हम सब जानते हैं कि ये एज ए सैलेड यूज़ होता है। और इसको आप जैसे चौलाई का साग बनता है या जो ड्राई पालक का साग बनता है वैसे भी बना सकते हैं हल्का सौते करके। और इसका यूज़ सैंडविचेस में भी होता है, चीज़ स्लाइस के साथ, सैंडविच के साथ इसमें micro-greens लगा के तो बहुत ही टेस्टी लगता है। तो चलिए, मिट्टी तो मैंने भर ली है और अब इन micro-greens को मैं जो स्प्राउटेड मेरे जो दाल हैं और चना है, मूंग की दाल है, मेथी है, उसको डालना स्टार्ट करती हूँ। तो इसको मैंने एक रात पहले भिगो के रखा था इन दालों को। और अब मैं, आप जैसे देख रहे हो, मिट्टी के ऊपर इसको स्प्रिंकल करेंगे और इवनली स्प्रिंकल करेंगे, जिससे कि अच्छे से ये मिट्टी के अंदर थोड़ा सा भी जाए और इवनली स्प्रेड होके हमें अच्छी green मिले इसके अंदर से। तो ये मैंने मोठ की दाल की अभी लगाई है। जब आप ये दाल को उसमें स्प्रेड करेंगे तो हल्के हल्के हाथ से थपकी भी देते जाइए, जिससे कि वो अच्छे से मिट्टी के अंदर लगती जाए। अब हम इसमें मूंग दाल, देखिए इसमें स्प्राउट हो गया है, मेरे मूंग दाल एक रात में ही स्प्राउट हो गए क्योंकि ये समर का टाइम है। तो इस मूंग दाल को भी इवनली स्प्रेड करेंगे और आप देखेंगे इसके अंदर करीबन 3 या 4 दिन में जो मूंग या मोठ की दाल और जो मेथी है इसके अंदर माइक्रोग्रीन जल्दी निकलेंगे। और काले चने में थोड़ा टाइम लगेगा क्योंकि वो थोड़े से बड़े होते हैं तो उसमें टाइम लग जाएगा। और मेथी तो आपको पता ही है, अगर हमारे को उसका माइक्रोग्रीन मिल जाए तो मज़ा आ जाएगा, क्योंकि अभी उतने विंटर आए नहीं हैं और हम विंटर और समर्स के बीच में हैं और मेथी तो मिलती ही नहीं इस टाइम पे मार्केट में। और ये है काले चने। काले चने का माइक्रोग्रीन उगाना बहुत ही इजी है। इसको अगर आप गार्डनर हैं, आपके पास मिट्टी है, तो आप अपनी मिट्टी में, अपने ग्रो बैग में, अपने कंटेनर में भी जगह जगह डाल सकते हैं और इसका साग बहुत ही टेस्टी बनता है। और बाहर से जब हम इन पत्तों को ख़रीदते हैं तो उसमें बहुत सारे पेस्टिसाइड होते हैं। हम वैसे ही डरते हैं कि ये ना हो उसमें कीड़े हों, तो ये तो अपने घर की चीज़ है और बिल्कुल फ्रेश होगी तो और खाने में भी बहुत ही टेस्टी होती है। तो जब ये दालें लग गई तो उसके ऊपर से हम एक मिट्टी की पतली लेयर स्प्रेड करेंगे सारे कंटेनर्स के अंदर, सारे बास्केट के अंदर, सारी सब में हम मिट्टी डालेंगे और फिर ऊपर से एक फिर टैप देंगे, जेंटल टैप देंगे इस कंटेनर, इन बास्केट्स के ऊपर। मिट्टी से हम इन स्प्राउटेड दाल को, चने को बहुत इवनली कवर करेंगे और अच्छे से कवर हो जाना चाहिए क्योंकि बाहर आएगा तो उतने अच्छे से वो स्प्राउट नहीं होगा, उसके ग्रीन्स उतने अच्छे से बाहर नहीं आएंगे। इन बास्केट को आपको धूप से बचा के रखना है, ज़्यादा धूप में रखेंगे तो ये ख़राब हो जाएगी। और इवनली स्प्रेड करने के बाद अच्छे से उसको टैप कीजिए और कवर।
तो अब मेरी चारों बास्केट रेडी हो गई हैं और अब मैं इनके ऊपर एक जेंटल तरीके से पानी को स्प्रिंकल करूँगी और उसके बाद इन जो नेट साइड में आप देख रहे हैं, इन नेट से इनको मैं जिस तरीके से मैं कवर कर रही हूँ आपको ऐसे ही कवर करना है, जिससे कि मिट्टी में आपको बार बार पानी ना डालना पड़े और आपके जो ये स्प्राउट हैं जो जब इनके ग्रीन्स निकलने स्टार्ट होंगे तो वो ख़राब ना हो और इनका मॉइस्चर अच्छे से बना रहेगा। तो मिट्टी में लगाने का ये प्रोसेस था। अब मैं आपको दिखाती हूँ कि हाइड्रोपोनिक तरीके से कैसे लगाना है। तो एक खाली पैन लेना है हमको, जिसके अंदर ये जो बास्केट है वो आधी डिप हो जाए इस पैन के अंदर, और इस पैन में हम पानी भरेंगे और चेक करके देखेंगे कितना पानी ऊपर आ रहा है। जितना पानी आप देख पा रहे हैं कि मेरे बास्केट में आ रहा है उतना ही पानी इसमें आना चाहिए। तो जो मेरे पास ये जो ग्रीन्स, ये जो स्प्राउटेड मेथी, मूंग, मोठ और काला चना बच गए थे, मैं आपको इसी को लगा के दिखा रही हूँ। आप इन सबको लगाने के लिए अलग-अलग बास्केट का भी यूज़ कर सकते हैं। आप लोगों ने देखा माइक्रो ग्रीन घर में लगाना कितना आसान है। हमें इसको बहुत ज़्यादा पैसे खर्च करके मार्केट से ख़रीदना भी नहीं पड़ेगा और ना ही कोई किट लेनी पड़ेगी इसको घर में उगाने के लिए। तो इस तरीके से मैंने चारों चीज़ों को इस टोकरी के अंदर स्प्रेड कर दिया और थोड़ा-थोड़ा पानी इसके ऊपर आएगा। और इस प्रोसेस में अगेन जो मोठ है, मूंग है, मेथी है, वो जल्दी स्प्राउट होके माइक्रोग्रीन में कन्वर्ट होगी। काले चने में टाइम लगेगा, इसलिए मैं आपको बोल रही हूँ कि आप इसके लिए डिफरेंट बास्केट का यूज़ करें। मैंने बस आपको प्रोसेस बताया है, तो ज़्यादा अच्छा रहेगा अगर आप डिफरेंट बास्केट यूज़ करेंगे तो। आज मैंने आपको micro-greens के बारे में बताया। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो please like, share and subscribe. Thank you so much. Thanks for watching.